पंकज जी पंकज जी पंकज जी, सैद्धांतिक तौर पर क्या आपको लगता है कि ये जो गठबंधन है ये अपॉर्चुनिस्ट है, ये मौका परस्ती है सिर्फ अपने वजूद को बचा के रखने के लिए, इसमें कॉम्प्रोमाइजेस बहुत ज़्यादा है?
क्या क्या सोचेंगे?
अब विपक्ष जो भी करे वो अपॉर्चुनिज्म है, वो अवसरवादिता है। सत्ता पक्ष जो भी करे उसमें कोई अवसरवादिता नहीं है, वो सब पुण्य के काम है। तो ये तो एक अजीब सिद्धांत है। आज विपक्ष, आज का विपक्ष, मौजूदा विपक्ष इकट्ठा हो रहा है तो ये एक अच्छी बात है। आज जो सत्ता पक्ष है, जो मौजूदा सत्ता पक्ष है, हो सकता है वो भविष्य का विपक्ष हो। तो विपक्ष अगर इकट्ठा हो रहा है तो मैं आपको ये बता रहा हूं कि सबसे बड़ी चिंता सत्ता पक्ष के लिए ये इसलिए हो गई है कि अगर सचमुच साढ़े चार सौ जगह विपक्ष के सर्वसम्मत उम्मीदवार खड़े हो गए तो सत्ता पक्ष को अगली बार सत्ता में आना मुश्किल हो जाएगा। और चूंकि ये बात सब जानते हैं, नरेंद्र भाई मोदी भी जानते हैं, अमित भाई शाह भी जानते हैं, इसीलिए विपक्षी एकजुटता को किसी न किसी तरह खत्म करने की, तोड़ने की हर तरह की साजिशें हो रही हैं।
इसको बीजेपी को करने की क्या जरूरत है? केरल में देखिए ना कल क्या हुआ, कांग्रेस के अध्यक्ष को गिरफ्तार कर लिया केरल की पुलिस ने, वहां के मुख्यमंत्री ने। क्या हो रहा है पश्चिम बंगाल में? अधीर रंजन चौधरी, ममता बनर्जी सड़क पर लड़ रहे हैं, इसमें किसी को कहने की जरूरत ही नहीं है। अरविंद Kejriwal ने कल ही प्रोटेस्ट दिखा दिया, जो स्टेटमेंट इशू हुआ पांच पैराग्राफ का, उसमें चार पैराग्राफ कांग्रेस को गाली देते हुए हैं।
अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग समस्याएं हैं, विपक्ष के भीतर समस्याएं हैं, इससे कोई इनकार नहीं कर रहा है और इसलिए ये समस्याएं अभी और बढ़ाई जाएंगी। इसलिए खासकर कांग्रेस को, क्योंकि वो सबसे बड़ा राजनीतिक दल है, विपक्षी एकजुटता के जो प्रयास हैं उनको और गंभीरता से करना पड़ेगा और उसमें जितने भी विवाद हैं उनको सुलझाने की कोशिश भी करनी पड़ेगी। और ये भी देखना होगा कि आखिर किन लोगों से विपक्षी एकजुटता के ये जो प्रयास हैं उनका समन्वय कराया जा सकता है, क्योंकि ये, ये बहुत गंभीर स्तर पर और बहुत वरिष्ठ स्तर पर ये सब बातचीत अगर होंगी तभी जाकर इस विपक्षी एकजुटता का कोई नतीजा निकलेगा।
पंकज जी, पंकज जी, ये मैं आपसे जानना चाह रहा हूं कि कांग्रेस को दिल्ली के ऑर्डिनेंस पर स्टैंड लेने में दिक्कत क्या है? क्यों खुलकर नहीं बोलते थे कि हम अरविंद Kejriwal, जब बारह में से ग्यारह पार्टियां बोल रही हैं कि हम राज्यसभा में आपके साथ हैं, तो कांग्रेस ने इसको इशू क्यों बना लिया ईगो का?
देखिए, इसका एक तो ऐतिहासिक कारण है, कांग्रेस के इतिहास से जुड़ा हुआ कारण है। शुरू से जिस तरह से ये एक मुद्दा रहा है और उस पर कांग्रेस का जो शुरू से स्टैंड रहा है वो एक सबसे बड़ी समस्या है।
पर इससे इंप्रेशन जा रहा है कि कांग्रेस भाजपा के साथ खड़ी है, कांग्रेस चाह रही है कि ऑर्डिनेंस जो है वो पास हो जाए।
नहीं, कांग्रेस भाजपा के साथ खड़ी है ऐसा नहीं है, लेकिन कांग्रेस के कांग्रेस के भीतर इस मामले को लेकर लोगों की अलग अलग राय है और कांग्रेस को अपने भीतर की उन आवाज़ों को सुनना पड़ेगा और सुनना चाहिए।
यही कहा है प्रेस स्टेटमेंट में।
अब आगे चलकर अध्यादेश आगे अगर अगर यही मुद्दा बनता है कि दिल्ली के अध्यादेश पर कांग्रेस तैयार नहीं होती है तो अरविंद Kejriwal विपक्षी एकजुटता में शामिल नहीं होंगे तो कोई बात नहीं है।
तो फिर गठबंधन कैसे होगा? मतलब कांग्रेस तैयार है, पंद्रह की चौदह रह जाए लेकिन हमको दिक्कत नहीं है।
मुझे मुझे लग देखिए, हर राजनीतिक दल को ये अधिकार है कि वो अपना फैसला करे किसी भी मसले पर। दिल्ली का अध्यादेश एक गंभीर मसला है, ये किसी की जिद से आ, आ, सब लोग इस पर से
तो कांग्रेस चाहती है अध्यादेश को लेकर जो सरकार लेकर आई है, मुख्यमंत्री के पावर्स कर्टेल कर दिए गए हैं, क्या कांग्रेस वाकई में ये चाहती है कि मुख्यमंत्री वो, वो एक पंगु बन के बैठा रहे दिल्ली का, या उसके पास ताकत होनी चाहिए?
देखिए,
कांग्रेस की क्या सोच है?
दिल्ली जैसे राज्य की एक विशेष स्थिति है और इसमें दिल्ली जैसे राज्य में किसी मुख्यमंत्री को कितने अधिकार हों, सरकार को कितने अधिकार हों या न हों, इस पर कांग्रेस की एक सोची समझी रणनीति, एक सोचा समझा सिद्धांत बहुत पहले से है, आज से नहीं है। तो कांग्रेस के भीतर बहुत से लोग ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि जब शुरू से हमने ये लाइन ली है तो हमको इसी लाइन पर कायम रहना चाहिए, लेकिन अगर इसमें कोई परिवर्तन आता है और मिल बैठकर कोई बात होती है तो वो अभी आगे देखने की बात।
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें अमर उजाला, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एचडी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। अमर उजाला, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।